हेलो my beautiful family, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आप अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ ये मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ जो इंस्पायर्ड है पूजा मैम के मेकअप के ऊपर। और अगर आप लोगों को वो मेकअप लुक्स बहुत ज़्यादा पसंद है या फिर glitter लुक पसंद करते होंगे तो फिर पूजा मैम को तो आप लोगों ने डेफिनेटली जानते होंगे। उनका हर टेक्निक बहुत ज़्यादा सिंपल रहता है और हर लुक बहुत ही ज़्यादा यूनिक रहता है। और आज मैं उनके मेकअप लुक से इंस्पायर होकर एक मेकअप लुक क्रिएट की हूँ। आज सच में फिंगर क्रॉस कर रही हूँ कि मैम तक ये वीडियो तो पहुँच ही जाए ताकि उन्हें भी पता चले कि उनसे इंस्पायर होकर मैं ये लुक क्रिएट की हूँ। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो पूजा मैम बहुत ही ब्यूटीफुली मेकअप लुक क्रिएट करते हैं, ग्लिटर्स लुक, और बहुत ही सिंपल टेक्निक के साथ क्रिएट करते हैं। आज मैं उनके टेक्निक्स को फॉलो करूँगी और उनके लुक्स को रिक्रिएट करूँगी। और आज जो मैं साड़ी कैरी की हूँ वो मेरी मम्मा का है, कॉटन साड़ी है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा शिकायत रहता है ना कॉटन साड़ी के साथ कैसे स्टाइल अप करें, मुझे लगता है कॉटन साड़ी बेस्ट होता है कोई भी इंडियन लुक्स को क्रिएट करने के लिए। और मैं सच बोलूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये साड़ी कैरी करके। मेरी मम्मा का है ये साड़ी और प्योर कॉटन साड़ी है, उसके साथ मैं ये लुक क्रिएट की हूँ। और मैं फुल पिक नहीं ली थी इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर भी नहीं कर पाऊँगी। उम्मीद है आप सबको अच्छा लगेगा आज का मेकअप लुक। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे ना then please like कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब my channel. पहले तो मैं अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप कर रही हूँ सी टी एम करके, क्लींजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई बे का प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपका ओपन पोर्स का प्रॉब्लम नहीं है तो एन वाई बे का जो प्राइमर है वो अफोर्डेबल प्राइस में बहुत अच्छा प्राइमर है। लेकिन अगर आपका ओपन पोर्स का प्रॉब्लम है then जो एन वाई बे का प्राइमर है वो वर्क नहीं करेगा। लास्ट टाइम मैं प्रॉमिस की थी न्यूट्रलाइजेशन बोलने के लिए, तो मैं पहले मैं कलर करेक्टर अप्लाई कर रही हूँ जो ऑरेंज कलर करेक्टर है, क्योंकि मेरे फिर जो आई एरिया है वहाँ पे थोड़ा सा डार्क सर्कल है और मुझे आप लोगों के साथ शेयर भी करना था कि न्यूट्रलाइजेशन कैसे करते हैं, ठीक है। ऑरेंज कलर करेक्टर को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद न्यूट्रलाइजेशन के लिए मैं अपनी स्किन टोन का ही कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके स्किन में पिगमेंटेशन है, डिस्कलरेशन है या फिर एक्टिव पिंपल है, एक्ने का प्रॉब्लम है, ये सारे चीज़ें कलर करेक्टर यूज़ करके न्यूट्रलाइजेशन कर लेना चाहिए ताकि आपका जो मेकअप है वो अच्छा लगे, ठीक है। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ जो कि है देवराहो मिलानो का। मुझे बहुत अच्छा लगता है इसका जो थिकनेस होता है, इसका जो क्वालिटी है, या फिर यूँ बोलूँ तो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, वाटर प्रूफ है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे ये फाउंडेशन। तो उसको अच्छे से अप्लाई करने के बाद यहाँ पे मैं ब्लेंड करूँगी। अगर आप कंफर्टेबल हो then beauty blender के हेल्प से ब्लेंड कीजिएगा, अदरवाइज़ आप अगर कंफर्टेबल हो तो फिर आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ब्लेंड अच्छे से कर लीजिएगा ताकि आपका जो बेस हो वो अच्छे से फ्लोलेस लगे, ठीक है। फिर अपने फेस को कंसीलर के हेल्प से हाईलाइट कर रही हूँ। टी जोन एरिया में कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ हाईलाइट करने के लिए अपनी फेस को एंड उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करने के बाद यहाँ पे मैं इमीडिएटली लूज़ पाउडर के हेल्प से अंडर आई एरिया को सेट कर दे रही हूँ ताकि वो केकी ना लगे, प्याज ना पड़े। नेक्स्ट मैं यहाँ पे लिप्स को थोड़ा सा हाइड्रेट करके रखने के लिए लिप बाम अप्लाई कर दी ताकि इनमें जब मैं लिपस्टिक अप्लाई करूँ तब वो मेरा लिप्स जो है वो डिहाइड्रेट हो जाए तब तक। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने फेस में कंटोर कर रही हूँ। मेरा ब्रॉड फोरहेड नहीं है, ना ही डबल चिन का प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं चीक एंड नोज़ एरिया में ही कंटोर करती हूँ। मैं कभी भी बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ नहीं करती हूँ कि हाँ ये कर, ये अगर स्टेप है तो ये स्टेप को फॉलोअप करना चाहिए। जो मेरे फेस का नीड रहता है मैं उस हिसाब से मेकअप करती हूँ। और मैं आप लोगों को भी वही बोलती हूँ कि आप जितना कम प्रोडक्ट के साथ मेकअप करोगे उतना फ्लोलेस रहेगा आपका मेकअप लुक, आप अच्छे से ब्लेंड कर पाओगे, राइट। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर रही हूँ, Kashmiri blush nose, cheek and chin area में। उसको भी अच्छे से ब्लेंड कर लीजिएगा, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कोई ब्लश आपके ऊपर एक लाइनिंग क्रिएट हो, वो अच्छे से ब्लेंड करना वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्लेंड करने के बाद यहाँ पे मैं इंटायर फेस को लूज़ पाउडर के हेल्प से सेट कर दे रही हूँ। अगर आपके पास लूज़ पाउडर नहीं है तो आप कॉम्पैक्ट के हेल्प से भी सेट कर सकते हो, कोई बात नहीं, लेकिन ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है ना मेरी जान, तो स्वेटिंग तो होगा ही, इसीलिए अच्छे से लूज़ पाउडर के हेल्प से सेट कर लीजिएगा अपनी एंटायर फेस को। उसके बाद लूज़ पाउडर को डस्ट आउट कर दे रही हूँ अपने एंटायर फेस से, क्योंकि अगर डस्ट आउट नहीं करेंगे तो मैं बंदर जैसी दिख रही थी, मुझे भी पता है। लेकिन उसके बाद ये देखिए मेरे अंडर आई एरिया में बिल्कुल भी प्याच नहीं पड़ा है और बिल्कुल भी केकी नहीं लग रहा है। ब्राउन शेड को आज ट्रांजिशन शेड अच्छे से ब्लेंड करना है आईलिड में। इसको जब ब्लेंड करेंगे ना आप, तब आपका ब्रश जो है वो सर्कुलर मोशन में रहना चाहिए और आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर की तरफ ब्रश मूव करना चाहिए, ठीक है। इसको अच्छे से ब्लेंड करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो ऐसा लगेगा वहाँ पे कोई कलर डिपॉजिट हो गया है या फिर अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। आईलिड में जब भी ट्रांजिशन शेड आप यूज़ करोगे तब आप अच्छे से ब्लेंड ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे मैं crease lining and outer corner में ब्राउन शेड अप्लाई कर रही हूँ, जो कि है चॉकलेट ब्राउन शेड। उसको अच्छे से अप्लाई करके ब्लेंड कर रही हूँ एंड कलर डिपर बना रही हूँ। यहाँ पे डिपॉजिट नहीं करना है, बस धीरे धीरे ब्लेंड करके डिपर बना रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे डिपर बनाने के बाद मैं ले रही हूँ एक छोटा सा pencil brush and black eye shadow crease line को डिफाइन करने के लिए, जैसे पूजा मैम करते हैं ना, क्रीज लाइन को डिफाइन करते हैं, तो यहाँ पे मैं ब्लैक आई शेडो लेके एक छोटा सा पेंसिल ब्रश के हेल्प से कर रही हूँ क्रीज लाइन को डिफाइन। ओके, ये चीज़ करने के बाद मैं उसके बाद मैं थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी ताकि इसका जो हार्श लाइन हो वो इनविजिबल हो जाए। अगर हार्श लाइन शो अप होगा तो मेकअप लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए उसको थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी एक ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से। नेक्स्ट पर्पल शेड को अप्लाई कर रही हूँ, कोई भी कट क्रीज नहीं कर रही हूँ, बस पर्पल शेड को ही वहाँ पे डिपॉजिट कर दे रही हूँ ताकि जब मैं glitter अप्लाई करूँ तब वो डबल शेड लगे। जैसे लगता है पूजा मैम के आईलिड अगर आप देखे होंगे तो डबल शेड हमेशा लगता है, इसीलिए यहाँ पे मैं पर्पल शेड को अच्छे से डैप डैप मोशन में फिक्स कर दी हूँ। उसके बाद थोड़ा सा ब्लेंड कर दे रही हूँ ताकि वो जो ब्लैक ब्राउन पर्पल अलग-अलग ना दिखे, बस एक के बाद एक दिखे, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा ब्लेंड करने के बाद वाटर लाइन को टाइट कर रही हूँ मैं ब्लू काजल के साथ एंड थोड़ा सा स्मज आउट कर दे रही हूँ ब्लू आई शेडो के साथ ताकि एक यूनिक लुक क्रिएट हो पाए और थोड़ा सा अच्छा लगे, ड्रामेटिक लुक आ पाए। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी glitter. आप लोगों को भी पता है glitter मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि पता नहीं बस बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद तो मैं glitter को फिक्स करूँगी। glitter ग्लू अप्लाई करने के बाद यहाँ पे मैं लूज़ glitter लेके उसको अच्छे से ब्रश के हेल्प से सेट कर दे रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर। विंग आईलाइनर दूंगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है विंग आईलाइनर। आईलाइनर के बारे में बोलूँ, पूजा मैम बहुत टाइम स्किप कर देते हैं आईलाइनर को, और लेकिन उनके आई जो है इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल है कि विदाउट आईलाइनर ही अच्छा लगता है। मतलब जब वो फॉल्स लैसेस अप्लाई करके पूरी लुक में आते हैं तो एकदम डॉल जैसे लगते हैं। लेकिन मैं डॉल नहीं हूँ ना, और ना ही मैं पूजा मैम हूँ, इसीलिए मैं विंग लाइनिंग क्रिएट की हूँ। एंड डबल कोट करूँगी मस्करा लेके अपनी वो upper lashes and lower lashes को। बोलूँ तो अच्छा ही नहीं लगता, मैं कभी भी फॉल्स लैसेस यूज़ नहीं करती हूँ। आईब्रो सेट कर दे रही हूँ। आईब्रो सेट करने के बाद फिर मैं नेक्स्ट कोट कर रही हूँ अपनी मस्करा को, ताकि हम मेरा जो आई लैसेस है वो फिल लगे और अच्छा एक लुक में आ जाए। लास्टली मैं करूँगी अपनी इंटरफेस को हाई। ये सारे एरियाज़ को अच्छे से हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। मेरी माम ना एक टिप्स दिया था हाइलाइटर के लिए, जब भी आप हाइलाइटर अप्लाई करो तो थोड़ा सा ब्लेंड कर लीजिएगा ताकि ऐसा ना लगे कि कोई लाइनिंग क्रिएट किया गया है वहाँ पे, ऐसा लगे कि वो, वो जो ग्लो आ रहा है वो ओरिजिनल ग्लो हो। इसलिए आज वो टेक्निक याद आया तो मैं थोड़ा सा ब्लेंडिंग करने लग गई राउंड सर्कुलर मोशन में, एंड सीरियसली वो वर्क कर रहा था। एंड माम कभी भी झूठ थोड़ी ना बोलेंगे, राइट। तो ये था फाइनल लुक। ऑलरेडी आप लोगों ने देख ही लिए होंगे फाइनल लुक। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे आज ये लुक आप लोगों के साथ शेयर करके। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और साड़ी पहनना मुझे बिल्कुल नहीं आती है तो फिर आज थोड़ा सा माफ़ कर दीजिएगा क्योंकि मैं मेरी मम्मा का साड़ी पहनी थी। तो स्टाइल करने के लिए ये सबसे अच्छा तरीका है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए then please like share subscribe. Thank you so much for watching. Love you all, take care, bye bye.